हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MAHESH ACADEMY YouTube channel पर। तो जैसे कि आपकी ये PET की क्लास चल रही है, तो I hope आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि आपके एग्ज़ाम की डेट बहुत ही नज़दीक आ रही है। सो, आज जो है आप, ये आपका जो इसके पहले हमने टॉपिक कराया था प्रतिशत का, तो आज हम उसी टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और जिससे जै, जैसे भी क्वेश्चन बनते हैं उसके आगे वो भी हम कराएंगे। तो यहाँ पर आज हम बात करेंगे कुछ क्षेत्रफल, जो आपके क्षेत्रफल से क्वेश्चन आते हैं उन क्वेश्चंस की बात करेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका दिया हुआ है कि एक आयत की लंबाई पाँच प्रतिशत बढ़ाई गई, जबकि चौड़ाई जो है आपकी दस प्रतिशत बढ़ाई गई, तो इस प्रकार उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो यहाँ पर हमको क्षेत्रफल में जो वृद्धि होगी वो बतानी है प्रतिशत में। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर जो आपका आयत होता है, आयत में जो आपका होता है वो लंबाई होती है और चौड़ाई होती है, दो ही चीज़ें होती हैं। तो यहाँ से आपका जो बन जाएगा आपका, यहाँ से हम फॉर्मूला लगाएंगे वही अपना कि A plus B plus A B upon hundred, यही वाला फॉर्मूला लगाएंगे। दो चीज़ बढ़ाई जा रही हैं तो ये आपका बन जाएगा यहाँ से पाँच, क्योंकि यहाँ पाँच बढ़ाई जा रही है लंबाई और दस बढ़ाई जा रही है चौड़ाई, तो ये आपका हो जाएगा पाँच प्लस दस प्लस पाँच बट प्लस पाँच गुणे दस बटे सौ। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, पाँच से काटेंगे तो ये आपका दो बार जाएगा, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा पंद्रह प्लस एक बटे दो, एक बटे दो, तो ये आपका आ जाएगा यहाँ से पंद्रह सही एक बटे दो प्रतिशत। तो यहाँ से क्षेत्रफल में आपकी वृद्धि आ जाएगी पंद्रह सही एक बटे दो परसेंट। Then बात करेंगे यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि एक ठोस गोले का व्यास बीस प्रतिशत बढ़ गया, उसके वक्र पृष्ठ उसके पृष्ठ क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो यहाँ पर भी वैसे ही दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम अगर निकालेंगे तो जो आपका गोले, अगर हम बात करें गोले के, तो गोले का जो आपका क्षेत्रफल होता है, तो जैसे कि यहाँ हम बात करेंगे अगर गोले की, तो गोले का जो आपका क्षेत्रफल होता है वो होता है आपका फोर पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ अगर फोर पाई आर स्क्वायर इसलिए आर स्क्वायर होता है, मतलब दो बार अपनी त्रिज्या ली जाती है, इसलिए यहाँ पर वृद्धि जो है आपकी दो बार बीस की करनी पड़ेगी। तो ये आपका ए इक्वल टू बीस हो जाएगा, बी इक्वल टू भी आपका बीस हो जाएगा। तो यहाँ हो जाएगा बीस प्लस बीस प्लस बीस गुणे बीस बटे सौ हो जाएगा। डबल जीरो से आपका डबल जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा आपका बीस प्लस बीस आपका चालीस हो जाएगा, प्लस दो गुणे दो करेंगे तो चार हो जाएगा, तो चालीस प्लस चार आपका हो जाएगा चवालीस प्रतिशत। तो यहाँ से जो आपकी क्षेत्रफल में वृद्धि आएगी वो आपकी आ जाएगी चवालीस प्रतिशत। Then बात करेंगे आयतन पर आधारित क्वेश्चंस की। तो आयतन जो होता है आपका उसमें तीन विमाएँ होती हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर तीन विमाओं को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ दिया हुआ है क्वेश्चन कि एक गोले के व्यास में दस प्रतिशत की कमी की गई, उसके आयतन में कितने प्रतिशत की कमी होगी। तो यहाँ पर तीन विमाएँ हो जाएंगी आपकी, मतलब कि ए बी पहले निकालेंगे तो फिर उसके बाद जो ए बी का जो आएगा अपना परसेंट परिवर्तन, उसमें से हम उसको ए मान लेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने ये क्वेश्चन जो किया है तो इसमें हमने पहले माना है दस और दस, तो यहाँ पर हो गया आपका माइनस दस, क्योंकि कमी की जा रही है इसलिए माइनस का निशान लेकर चलेंगे हम। माइनस दस माइनस दस प्लस हो जाएगा माइनस दस गुणे माइनस दस बटे सौ, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे। यहाँ बचेगा आपका माइनस दस माइनस दस आपका हो जाएगा माइनस का बीस, और माइनस से माइनस आपका प्लस हो जाएगा तो यहाँ हो जाएगा प्लस एक। बीस माइनस का बीस है और प्लस का एक है तो ये आपका आ जाएगा माइनस का उन्नीस। तो अब इसको मानेंगे हम ए और माइनस का दस लेंगे, ये होगा आपका बी। तो यहाँ से ये आपका बन जाएगा माइनस का उन्नीस माइनस का दस प्लस हो जाएगा माइनस का उन्नीस गुणे माइनस का दस बटे सौ। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो आपका कैंसिल आउट हो जाएगा तो ये आपका बन जाएगा, सॉरी ये पूरा नहीं लिखा है, तो यहाँ पर हम अगर करेंगे इसको सॉल्व, चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं। तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका हो जाएगा कि माइनस का उन्नीस है और माइनस का दस है, तो ये आपका बन जाएगा माइनस का उनतीस। देन उसके बाद यहाँ प्लस करेंगे, माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा, उन्नीस बटे दस बचेगा यहाँ, तो उन्नीस बटे दस को हम क्या लिखेंगे वन पॉइंट नाइन, और तो उनतीस में हम जब वन पॉइंट नाइन घटाएंगे तो यहाँ पर आपकी जो कमी आ जाएगी वो आपकी आ जाएगी सत्ताईस दशमलव एक की। सो यहाँ पर जो आपकी प्रतिशत में परिवर्तन आ जाएगा वो आपका ट्वेंटी सेवन पॉइंट वन आ जाएगा। देन बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जैसे दिया हुआ है कि एक हॉल की लंबाई, एक जो आपका हॉल दिया है उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः आपको दी गई है दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत की आ, घटाई जाती है, मतलब क्रमशः उसमें दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत घटाया जाता है। मतलब लंबाई को जो आपका है वो दस प्रतिशत घटाया जाता है, चौड़ाई को बीस प्रतिशत और ऊंचाई को दस प्रतिशत घटाया जाता है। तो हॉल के आयतन में कितने प्रतिशत का परिवर्तन हो जाएगा, यहाँ पर आपको दे, दे, देखेंगे तो आपको पहले तीन विमाएँ दी गई हैं, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। तो सबसे पहले हम लंबाई और चौड़ाई को निकाल लेंगे। तो लंबाई चौड़ाई को निकालेंगे तो ये आपका बन जाएगा माइनस दस माइनस बीस प्लस आपका हो जाएगा माइनस दस गुणे माइनस बीस बटे सौ। जीरो से जीरो आपके कैंसिल आउट हो जाएंगे, माइनस दस और माइनस बीस आपका माइनस तीस हो जाएगा। यहाँ जो माइनस होंगे वो आपके प्लस बन जाएंगे, इसलिए हमने माइनस लिखा ही नहीं है। प्लस में आपका हो जाएगा यहाँ पर दो, तो माइनस तीस और प्लस दो करेंगे तो ये आपका बन जाएगा माइनस का अट्ठाईस। तो मतलब एक परिवर्तन जो आया ए बी में, मतलब दो विमाओं में, वो आपका आ गया अट्ठाईस का। देन उसके बाद तीसरे का निकालेंगे तो ऊंचाई में आपको दिया हुआ है दस प्रतिशत का, तो यहाँ फिर हो जाएगा आपका माइनस का अट्ठाईस माइनस का दस प्लस अट्ठाईस गुणे दस बटे सौ, डी जीरो से जीरो आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ बचेगा आपका माइनस का अड़तीस प्लस हो जाएगा आपका दो दशमलव आठ।
जब इसको माइनस करेंगे आप तो ये आपका आ जाएगा माइनस का पैंतीस दशमलव दो। तो आपका यहाँ से जो कमी आ जाएगी वो आपकी पैंतीस दशमलव दो प्रतिशत की आ जाएगी। देन बात करेंगे हम आय व्यय पर आधारित क्वेश्चन की। तो आय व्यय के आधारित क्वेश्चन जो आपके आते हैं वो होता है जैसे कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि गोपाल अपनी मासिक आय का तीस प्रतिशत भोजन पर खर्च करता है और शेष का चालीस प्रतिशत परिवहन पर खर्च करता है। इसके बाद शेष का पचास प्रतिशत बचाता है। यदि उसकी मासिक आय जो है अठारह हज़ार चार सौ रुपये है तो वह प्रतिमाह कितने रुपए बचाता है? तो यहाँ पर हम अगर उसके प्रतिमाह बचाने की बात करेंगे तो वो सबसे पहले आप देखेंगे कि जो है आपका वो कुल पैसे उसके पास हैं अठारह हज़ार चार सौ, तो उसमें से अगर तीस प्रतिशत वो भोजन पर खर्च करता है तो मतलब वो सत्तर प्रतिशत बचा लेता है। तो यहाँ हमने लिख लिया अठारह हज़ार चार सौ का सत्तर प्रतिशत। प्रतिशत को हम अगर प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे तो बटे में सौ लिख लेंगे, तो डायरेक्टली हमने यहाँ लिख लिया है अठारह हज़ार चार सौ बट गुणे सत्तर बटे सौ। देन उसके बाद दिया है चालीस प्रतिशत परिवहन में खर्च करता है, तो यहाँ चालीस परिवहन में खर्च करेगा तो मतलब साठ प्रतिशत बचाएगा, तो यहाँ आपका हो गया साठ प्रतिशत, तो गुणे हमने लिख लिया साठ बटे सौ। देन यहाँ दिया हुआ है कि पचास प्रतिशत शेष का बचाता है, तो हमने लिख लिया गुणे पचास प्रतिशत। तो यहाँ आपका बन जाएगा ये डबल ज़ीरो से आपके डबल ज़ीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये आपके डबल ज़ीरो से ये डबल ज़ीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये ज़ीरो से ये ज़ीरो, पाँच से काटेंगे तो ये आपका दो बार जाएगा, दो से काटेंगे छः को तो ये आपका तीन बार जाएगा, तो ऊपर बचेगा आपका एक सौ चौरासी गुणे तीन सते इक्कीस, एक सौ चौरासी को इक्कीस से भाग गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा तीन हज़ार आठ सौ चौंसठ। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा तीन हज़ार आठ सौ चौंसठ। देन बात करेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की, तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपका दिया हुआ है कि नीलम अपनी कुल आय का बीस प्रतिशत मकान के किराए पर तथा शेष का सत्तर प्रतिशत घरेलू मदों पर खर्च करती है। यदि वह छत्तीस सौ रुपये की बचत करती है तो उसकी कुल आय कितनी है? तो जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है वैसे हम करेंगे पहले। तो यहाँ पर आपको देखना है, तो यहाँ आय हमको ज्ञात करनी है, आय हमको निकालना है और हमको लास्ट वाला जो है आपका बचत है वो आपको दी गई है। तो यहाँ हमने माना कि आय गुणे आप बीस प्रतिशत अगर मकान के किराए पर खर्च कर रही है तो मतलब कि वह अस्सी प्रतिशत बचा रही है, तो गुणे हो गया आपका अस्सी प्रतिशत। फिर सत्तर प्रतिशत घरेलू मदों पर खर्च कर रही है तो मतलब तीस प्रतिशत बचा रही है, तो ये आपका हो जाएगा यहाँ से गुणे तीस प्रतिशत बराबर आपको दिया है टोटल छत्तीस सौ रुपये। तो यहाँ इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका बन जाएगा आय गुणे अस्सी प्रतिशत गुणे तीस प्रतिशत बराबर छत्तीस सौ, डबल जीरो से आपकी ये डबल जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे, आय बराबर आपका हो जाएगा छत्तीस सौ गुणे सौ बटे में आपका हो जाएगा आठ गुणे तीन।
इसको जब कैंसिल आउट करेंगे तो ये आप तीन से काटेंगे तो तीन से काटेंगे तो तीन एक तीन, तीन दूनी छः और डबल ज़ीरो हो जाएंगे। फिर उसके बाद हम इसको चार से काटेंगे तो चार दूनी आठ और ये आपका पच्चीस हो जाएगा। फिर उसके बाद दो से काटेंगे तो ये आपका छः सौ हो जाएगा, मतलब ऊपर आपका आ जाएगा छः सौ गुणे पच्चीस। छः सौ को पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा पंद्रह हज़ार। तो इस क्वेश्चन का जो आपका आंसर होगा, मतलब जो आय निकल के आएगी वो आपकी आ जाएगी पंद्रह हज़ार। देन बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका दिया हुआ है कि ए अपने मासिक वेतन का बीस प्रतिशत बचाता है, यदि अब उसका मासिक व्यय जो है वो छः हज़ार रुपये है तो उसकी मासिक बचत बताओ। तो यहाँ पर हम देखेंगे जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है वैसे हम रखेंगे पहले। तो यहाँ पर हमको मासिक वेतन नहीं दिया है पहले, तो मासिक वेतन निकालेंगे, देन उसके बाद हम बचत निकालेंगे। तो यहाँ पर पहले हम मासिक वेतन का दिया हुआ है कि बीस परसेंट बचाता है, तो मासिक जो वेतन है आपका वह खुद में कोई भी चीज़ आपकी हंड्रेड परसेंट होती है, तो अगर वो बीस प्रतिशत बचाता है तो मतलब अस्सी प्रतिशत खर्च करता है। उसकी वैल्यू आपको दी हुई है छः हज़ार, तो हमने लिख लिया मासिक वेतन गुणे अस्सी प्रतिशत बराबर छः हज़ार। फिर यहाँ से कैंसिल आउट करेंगे तो ये आपका जीरो से जीरो कटेगा, दो से काटेंगे दो पंचे दस हो जाएगा और ये आपका दो चौको आठ हो जाएगा। फिर चार से काटेंगे तो ये आपका पंद्रह सौ हो जाएगा, पंद्रह सौ गुणे पाँच करेंगे तो आपका हो जाएगा पचहत्तर सौ। तो यहाँ से आपका मासिक वेतन जो है निकल के आ जाएगा पचहत्तर सौ। तो अगर हम मासिक हमको बचत ज्ञात करनी है तो अगर हम मासिक बचत की बात करेंगे तो ये आपका बन जाएगा पचहत्तर सौ गुणे बीस प्रतिशत। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मासिक वेतन का जो है बीस प्रतिशत बचाता है, तो मतलब अगर हम मासिक वेतन का जो है बीस प्रतिशत निकाल लेंगे तो वही आपकी मासिक बचत हो जाएगी। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा पचहत्तर सौ गुणे बीस प्रतिशत। तो यहाँ डबल ज़ीरो से आपका डबल ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, पचहत्तर को बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आ जाएगा पंद्रह सौ। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका पंद्रह सौ हो जाएगा। आई होप आपको ये क्लास समझ में आई होगी। बाकी कोई भी आपको अगर डाउट होता है तो आप हमके आ, हमसे कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। बाकी आपके जितने भी जैसे भी आपके क्वेश्चंस बनते हैं वे सारे क्वेश्चंस हम धीरे धीरे कवर अप करते हुए चलेंगे। Okay, thank you.